आज मैं बनाने जा रहे हूं सूजी का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नास्ता इसे बनाना बहुत ही आसान है इसमें बहुत सारी सब्जीयों का यूच करेंगी यह हेल्दी भी लिया है je तो जब से फिर्डव आप कवान्टिटि विल्कुल आदे ही रखनी है बहुत ज्यादा नहीं रखनी है इसको अच्छी से फेट लेंगे, अब मेरा वैटर थोड़ा सा टाइट था, तो इसमें मैंने दो चम्मच पानी और डाल दिया है, और इसको मैंने हलके हलके हाथों से गुमाया है, इसे जल्दी जल्दी भी गुमाना है, क्योंकि इसमें कोई गुट्ली और गान ना पड़ें, और हमारा जो लेकिट लिया है, दो मैंने मिर्ची काट लिया है, एक मैंने प्याज लिया है, और यह मैंने पनीर लिया है, और यह मैंने टमाटर लिया है, और मैंने यह बंदगो भी, करीब 50 गराम बंदगो भी मैंने इसमें फाइंडी चॉप कर ली थी, और यह मेरा हिंग पाउलर है, तेस में नेज़ना मांब में 10 मिन अखति . डिल आफ में नौन के थीक लग रहा है मैं थाला को मैं अपता नंज दाले लगा है रव्याऊ पैटर शाल्गा, क्व нельзя टा लुम के शाघरब दहीं तेज्यालार को छाना है और चलाके हमें इस पॉइंट पे आके थोड़ा सा बैटर अच्छी से चलाएं जिससे हमारा ये फूल जाए इसमें मैंने जो अद्रक ली थी वो डाल दी है और इसमें हरी मिर्च डाली है आप अपने हिसाब से मिर्च डालें कम या जादा कर सकते हैं एक मैंने जो प्याज ल अब मैं इसमें दीआ लीड़ायत ये जैसने चयाट मसाला डाल दिया है अब इसमें डालेंगे और यह हम ने हिम् पाउडर अपन इसमें लालएं प्ड़े छी पीच डालाईली है अब बहु बहु भावाट शुपीच जबा हैं अब नाल मिर्च पाउडर डालां बढ़ा अब जालों के सबची छी गॉंट्टी में डाले और ये मेनग गरम मसारव डाला राता है सब्सक्राइब अच्छा स्वाध बढ़ा निकल की आएगा इसको हम हाथों से अच्छे से चमच से इसको मिलाएंगे अभी हमारा यह वैटर थोड़ा सा फिर से थिक हो गया हमारी सूजी फूल गई है इसमें थोड़ा सा हम पानी का एड़ करेंगे जब पानी एड़ हो जाएगा देखिएगा अभी यह बहुत ज्यादा टाइट है तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी दो चमच करीब पानी फिर से आड़ करा है और इसको हलके हलके हाथों से हम गुमाएंगे अब इस यहां इस स्टेज तक आते हमारा यह बैटर काफी अच्छी तरीके से फूल गया है सबजियां पानी छोड़ गई है और सूजी में अच्छे पीक करनी के लिए एक चमज पानी दाला है और इवार पानी पाननी के लिए को जल्ड़ा एका जानी के लिए जल्ड़ी एक च्चे सै इस गँमाने और सबचियों को अच्छे चछ्शे गमाएंगे जिसे हमारा वैटर फूल एच्छा रेडी हो जाए और हमारा तवा रखा है और आज को लो मीडियम पर रखेंगे इसमस्ते तवा को मैंने एक चमस तेल में तेल डाला है और इसको तवा पर स्प्रीट कर लिया है इसकी आँच सही है, तो अब मैं इसमें चीला से आप को बनाएं देखाएंगे, एक चीला एक पैंकेक और एक फिंपाट और एक पहाँएंगे तो आप यह मैं चीला बनानी की प्रोसेस मी चीला और पैंकेक थोड़ा सा पारफ होता है, आप ध्यान से देखेंगा चीला थोड़ा पतला हो और पैनकेक हमारा थोड़ा मौता और बच्चो वाले जो पैनकेक होते हैं वह हम छोटे-चोटे करते हैं जैसे बच्चे हमारे अट्रेक्टिब होके खाए लिए तो अब यह मेरा पैनकेक पांच मिनिट रखेंगे अब मैंने यह देखिए अब सूज के अंदर चले जाए और यह हमारा देखिए जो चीला है वो एकदम निकल रहा है तबे से और मैं इसको आप पलट होंगी करिब पलटने पर देखिए कितना अच्छा कलर आया एक तम गोल्डन ब्राउन कलर आया हमें इसी स्टेज पर पकाना है जब हमारे यह पक जाए एक स थोड़ा सा अच्छे से पकालें इसको ट्विस्ट करेंगे और यह पांच मिनिट में हमारा चीला बनके यह तैयार हो गया है इसी प्रोसेस ते अब यह इसको आप अप हरी चटनी के साथ सर्फ कर सकते हैं सॉल्स के साथ कर सकते हैं यहां तक दई के साथ कर सकते हैं इसे हम दूसरा बना के टिखाएंगे यह हमारा फैंकेख होगा इसमें सोड़ा सा बैटर जादा डालेंगे और बैटर को बहुत-जादा इसप्रिट नहीं करेंगे हलके हलके हाथों से वहीं पर फैल आएंगे जिससे हमारा ये पैंकेक बनके तयार होगा बहुत ही जादा सॉप्ट लगेगा इसको हम 2-4 मिनिट तक ऐसे हलकी आच पर रखेंगे और मैंने इस पर क्यूपस डाले हैं और क्यूपस इसको इसमें पनीर के क्यूपस से बहुत देखिएगा अब ये मैंने 2-4 मिनिट के लिए इसको मैंने पकाया है हलकी आच पर पकाना ये हमेशा याद रखें क्यूंकि नीचे से ये नहीं तो जल जाएगा अब जब इसमें जब थोड़ा सा ये हमारा सूजी का बैटर अच्छे से सूग गया है उपर से देखिएगा तब मैं इसको थोड़ा सा ओल डालूँगी और अब मैं इसको चाकू की मदद से देखूंगी कि हमारी सूजी अभी पूरी तरगे से फूली नहीं है अब मैं इसमें जब सूजी हमारी फूल चुकी है बन चुका हमारा पैनके तो अब इसको टिस्ट करके पल्ट लिएगे जब यह पल्ट जाएगा तो हलके हलकी हांतों से इसको प्रैस करके इसको से लिए जिससे उधर से भी हमारी सूजी कच्ची ना रह जाए और हमारा यह पैनके देखने में भी अच्छा लगी जब यह गोल्डन ब्राउन कलर इसमें आ जाएगा देखिए कितना फूल रहा है इसमें बिल्कुल साप चाकू निकल के आया है इसमें कोई सूजी नहीं लगी है तो हमारा पैनके बनके तयार हो गया है अब मैं इसको भी प्लेटिंग करने की प्रोसेस में आती हूं तब तक मैं अब आपको देखेगा अब तक मैं आपके लिए बच्चों के लिए बनाना के लिए तयार कर रही है इसमें वेटर को अच्छे से उसी फ्लेम पर रखा है करीब 2-5 मिनिट की उसमें रखा है टाइमिंग पे और उसको अच्छे से पलट लिया है देखा है कि हमारा ये कितना अच्छी पैनके बन गई है जब हम बच्चों को ऐसे देते हैं न तो हमारे बच्चे बहुत ही अच्छी तरीके से कहते हैं और कहते हैं मैं मेरा बच्चा तो ऐसी खाता है कि ममा मुझे और दीजे आप भी बना के देखिएगा रैस्पी पसंद आई हूँ तो इसे लाइक करें हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करें थैंक